आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन में पूछा है mention the differences between the light microscope and the electron microscope. तो देखते हैं क्या डिफरेंस होता है। अब light microscope में जो एनर्जी का सोर्स है या जो हम लाइट का सोर्स यूज़ करते हैं जो हिट कर रहा है हमारे स्पेसिमेन को, दैट इज़ वॉट लाइट। तो यहाँ पे विजिबल लाइट होती है टू इल्यूमिनेट दी स्पेसिमेन जिसको भी हम देख रहे हैं, और यहाँ पे यूज़ होता है beam of electron to illuminate the specimen. Now second point, जो इमेज को मैग्नीफाई करने के लिए यूज़ होता है तो that is what glass lens, whereas electron microscope में मैग्नीफिकेशन के लिए यूज़ होता है मैग्नेटिक लेंस का। उसके अलावा अब जो मैं विजिबल लाइट यूज़ कर रही हूँ तो इसका सोर्स क्या होता है, या तो सन से आने वाली नेचुरल लाइट को यूज़ करते हैं जैसे सिंपल माइक्रोस्कोप में, या फिर कंपाउंड माइक्रोस्कोप में यूज़ करते हैं एक लैम्प। वेयर एज इसमें यूज़ होता है टंगस्टन फिलामेंट। ये जब हीट होता है या जब इसमें स्ट्राइक करते हैं तो ये रिलीज़ करते हैं इलेक्ट्रॉन। नेक्स्ट, अब यहाँ पे, अ, जो इन केस ऑफ हमारे electron microscope होते हैं इसमें ज़्यादा रेजोल्यूशन होता है। रेजोल्यूशन जिसमें जो, अ, इमेजेस हैं उसको सेपरेटली देख रहे हैं, मतलब एक इमेज में छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं तो मैं उसको सेपरेटली देख पाऊँ तो दैट इज़ व्हाट रेजोल्यूशन। तो electron microscope में ज़्यादा रेजोल्यूशन होता है, वेयर एज इसमें कम रेजोल्यूशन होता है। सिमिलरली मैग्नीफाइंग जो पावर होती है वो भी, यानी कि जो मैग्नीफिकेशन होती है वो भी ज़्यादा होती है in case of electron microscope और कम होती है in case of light microscope. Then ये जो है डेफिनेटली उससे ज़्यादा चीपर है and this is very expensive. अब क्योंकि रेजोल्यूशन इतनी ज़्यादा नहीं है तो एक नॉर्मल ही आप इसकी इमेज देख सकते हो, whereas in case of electron microscope जो इवन जो डिटेल स्ट्रक्चर है वो भी आपको दिखता है and you can also see a three D image. Next, light microscope में आप कलर इमेजेस देख सकते हो, उसका यूज़ करते हैं हम अलग-अलग, अ, स्टेन्स का, वेयर एज electron microscope में जो इमेज आती है that is a black and white image. उसके अलावा डेफिनेटली जो electron microscope है ये डिफ़िकल्ट है कैरी करने के लिए, इसको इतना इजी नहीं है, it is cumbersome and it is very easy to carry and use.
उसके अलावा जो हमारा electron microscope होता है उसमें आप सेल्स के ऑर्गेनेलीज तक देख सकते हो, सारे के सारे ऑर्गेनेलीज इजीली दिखते हैं। लेकिन अगर एप्लीकेशन की बात करती हूँ light microscope में तो आपको एक जनरल स्ट्रक्चर दिखता है, ऑर्गेनेलीज नहीं दिखते। न्यूक्लियस में आपको डॉट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, but again you can not see the organelles. तो ये है basic difference between a light microscope and a electron microscope.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।